Hello friends, welcome to Go Go experiment. दोस्तों आज हमारे पास है एक सौ वाट का बल्ब। दोस्तों आप सभी इस बल्ब के बारे में जानते ही होंगे। पहले दोस्तों ये हर किसी के घर में यूज़ होता था और अब दोस्तों ये बहुत ही कम यूज़ होता है, कहीं कहीं देखने को मिल जाता है आप लोगों को। तो दोस्तों आज मैं देखूंगा कि ये सौ वाट का बल्ब कितनी देर तक जल सकता है। वैसे तो दोस्तों ये बल्ब काफ़ी देर तक जलता है, काफ़ी दिनों तक चल जाता है। क्या दोस्तों ये पानी में ज़्यादा देर तक जल सकता है या कितनी देर तक जल सकता है, यही मैं आज देखूंगा। आज का वीडियो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और आप सभी को बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखते रहिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को ये दिखाना चाहता हूँ कि मैं इस experiment में क्या-क्या चीज़ यूज़ कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों पहले आप लोग ये देख लीजिए कि इस experiment में क्या-क्या चीज़ यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद मैं experiment को करके दिखाऊंगा। दोस्तों आज के experiment में मुझे ज़रूरत पड़ने वाला है इस तरह का एक होल्डर, जिसमें मैं सौ वाट के बल्ब को लगाऊंगा और उस बल्ब को जलाऊंगा। और दोस्तों मुझे इस तरह का एक बड़ी सी कांच की शीशी की ज़रूरत पड़ेगी, जिसमें मैं पानी डाल के इस बल्ब को अंदर डाल दूंगा, तो उसमें जो मूवमेंट होगा वो आपको दिखेगा। दोस्तों मैंने ये कांच का ही शीशी इसलिए लिया है क्योंकि अंदर जो मूवमेंट होगा बल्ब में वो सब आपको क्लियरली दिखे और आपको भी अच्छा लगे। तो चलिए दोस्तों आज का experiment यहीं से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अब मैं इस कांच के शीशी में पानी डाल लेता हूँ। देखिए दोस्तों मैं इसमें अब पानी डाल लेता हूँ, पूरी तरह से भर दूंगा मैं इसको। दोस्तों ये पानी से लपालप भर चुका है। दोस्तों अब मैं इस होल्डर में इस बल्ब को लगाऊंगा। ये दोस्तों इस तरह से ये लग चुका है और अब मैं इस होल्डर में जो बल्ब लगा है इस बल्ब को इस पानी में इस तरह से डुबो दूंगा। ये देखिए दोस्तों आप देख रहे होंगे बल्ब पानी के अंदर डूब चुका है। ठीक है दोस्तों, इसको मैं फिक्स करने के बाद बल्ब को जला के दिखाऊंगा। फाइनली दोस्तों मैंने इस बल्ब को इस पानी के अंदर फिक्स कर लिया है। दोस्तों ये गत्ते की मदद से मैंने इसको फिक्स कर लिया कुछ इस तरह से। और दोस्तों ये रहा दोस्तों इसका स्विच बोर्ड। इस स्विच को ऑन करेंगे तो ये लाइट जल जाएगा और उसके बाद जो होगा वो वीडियो में देखते रहिए, आपको पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों इस स्विच को ऑन करते हैं। दोस्तों इस स्विच को ऑन करने से पहले एक बार बोल दीजिए कमेंट में जय गोगो। तो चलिए दोस्तों अब मैं इस स्विच को ऑन करता हूँ। वन टू एंड थ्री। ये देखिए दोस्तों ये पानी के अंदर जल चुका है। थोड़ा सा कैमरे में डिस्टर्बेंस आ गई है। ये देखिए दोस्तों जल रहा है पानी के अंदर अभी भी। देखते हैं कितनी देर तक जलता है पानी के अंदर। हीट तो हो ही रहा होगा पानी के अंदर। ये देखिए दोस्तों पानी के अंदर ये जल रहा है।
दोस्तों इसे करीब मैंने आधे घंटे तक जलाया पर इसमें कोई भी मूवमेंट नहीं हुआ। मुझे लगता है दोस्तों ये बल्ब की जो गर्मी है वो बाहर निकल नहीं पा रही, क्योंकि ठंडक उसको पानी से मिल ही रहा है, इसलिए ये बल्ब गर्म नहीं हो पा रहा है, इसलिए इसमें कोई मूवमेंट भी नहीं हो पा रहा है। तो अब मैं इस बल्ब को बाहर निकालूंगा और उसके बाद बल्ब को जलाऊंगा। जब ये हीट हो जाएगा तब मैं इसके ऊपर पानी डालूंगा, तब देखते हैं दोस्तों इस पर कोई मूवमेंट होता है या नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों वो चीज़ में भी मैं करके देख लेता हूँ। दोस्तों इस बल्ब को मैंने इस तरह से एक प्लेट में रख लिया है और अब मैं इसके स्विच को ऑन करूंगा और इसको जलाऊंगा, और इसको तब तक जलाऊंगा जब तक ये अच्छी तरह से हीट ना हो जाए। जब ये बहुत ज़्यादा हीट हो जाएगा तब मैं इसके ऊपर पानी डालूंगा और जब वो मूवमेंट होगा वो देख के आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो चलिए मैं इसको ऑन करता हूँ, उसके बाद इसमें पानी डालूंगा। दोस्तों मैंने इस बल्ब को जला दिया है। अब देखिए दोस्तों ये जल रहा है, लेकिन कैमरे में थोड़ा सा ब्लिंक कर रहा है, लाइट में कुछ ज़्यादा ही रोशनी है, इसकी वजह से ये ब्लिंक कर रहा है। तो चलिए दोस्तों इसको मैं तब तक हीट करता हूँ जब तक ये काफ़ी गर्म ना हो जाए। दोस्तों इस बल्ब को मैंने करीब पाँच मिनट तक जलाया है और ये अब काफ़ी हद तक गर्म हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा गर्म हो चुका है। अब दोस्तों इस पर पानी छिड़क के देखते हैं क्या होता है। ये देखिए दोस्तों मैं ऊपर से पानी डालूंगा, आपको दिखेगा। क्या देखा दोस्तों आपने? दोस्तों मैं खुद शौक हो गया हूँ कि ऐसा भी हो सकता था। एकदम फट गया दोस्तों बल्ब, और देखिए टुकड़े पड़े होंगे। और उसमें दोस्तों इसमें अभी भी करंट आ रहा होगा, इसलिए मैं इसको स्विच को ऑफ कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों हमने तार को हटा दिया है, अब इसको किनारे रख देते हैं। तो देख रहे हैं आप किस तरह से ये बल्ब की धज्जियां उड़ गई। देखिए एकदम फट के एकदम अलग हो गया, एक बूंद पानी डालते ही ये धड़ाम से फट गया है। Experiment दोस्तों कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। देखिए दोस्तों क्या हो गया बल्ब का हाल। और दोस्तों ऐसा घर पे बिल्कुल भी ट्राई मत करना, कुछ भी दिक्कत हो सकता है आपको। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.